नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल टुकेट एंगल पे मैं हूँ आपका दोस्त शुबम मिश्रा तो ICC Women's C20 World Cup 2013 का फोर्थ मैच और महा मुकाबला खेला जाएगा 12 फरवरी को इंडिया वुमेन और पाकिस्तान वुमेन के बीच Newlands Cape Town में इंडिय इपोर्ट क्या है वही पर इस मैच में दोनों टीमें किस प्लेंग 11 के साथ मैदान में उतरने वाली हैं इसके अलावा दोस्तों इस महा मुकाबले में Newlands Cape Town की पिच पर कौन से गेंदबास और बल्लेबास ज्यादा एफेक्टिव साबित हो सकते हैं और किसको आपको अपनी इंट्रस्टिंग और इंफॉर्मेटिफ इसे लास तक जरूर देखेगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली पार विजिट कर रहे हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ओन करते ताकि आपको क्रिकेट और IPL से जुड़ी ऐसी इंट्रस्टिंग विडियो और अपडेट्स लगतार मिलती रहें तक टोटल 6 Women's T20 International matches हुए हैं जिसमें से 1st innings में बैटिंग करने वाली टीम ने 4 matches जीते हैं जबकि 2nd innings में बैटिंग करने वाली टीम ने 2 matches जीते हैं इसके इलावा average first innings का score 129 runs का है जबकि average second innings का score 115 runs का रहा है तो आप इन overall Women's T20 International matches के stats से clearly देख सकते हो कि इस pitch पर जिस team ने 1st innings में बैटिंग करी है उस team को ज्यादा advantage मिला है इसलिए 1st innings में बैटिंग करने वाली team ने ज्यादा matches भी जीते हैं योगि 1st innings में जो Newlands Cape Town की pitch है वो बल्ले बाजी के लिए काफी बहतर रहती है पहली पा जिस वज़े से गेंद बल्ले पर उतनी अच्छी तरीके से नहीं आती है और बल्ले बाजी करना मुश्किल होता चला जाता है और यहाँ पर दूसरी पारी में जो slow ballers हैं यानि की medium fast ballers और spinners वो ज्यादा effective होते हैं इसी वज़े से दोस्तो score chase करना मुश्किल होता और इसका example आपको Women's Street 20 World Cup 2023 के पहले match में भी देखने को मिल गया था जो कि शिलंका वोमेन और South Africa वोमेन के बीच खिला गया था शिलंका वोमेन की team ने first innings में बैटिंग करते हुए 129 runs बनाये थे लेकिन South Africa वोमेन की team इस score को chase नहीं कर पाई थी और 3 runs से मुकाबला हार गई थी तो यह से साफ हो जाता है कि पहली पारी में बल्ले बाजी करने वाली team को एक बार फिर से इस मुकाबले में advantage मिलेगा और मुझे लगता है कि अगर first innings में बैटिंग करने वाली team 130 या 140 के आसपास तक का score बना देगी तो वो इस switch पर काफी ज़दा अच्छा score माना जाएगा इतने score को chase करना मुश्किल साबित होगा इसके लावा अगर हम बात कर ले इस मैदान के overall women's t20 international matches के कुछ records की तो जो highest total यहाँ पर बना है वो india woman का है south africa woman के खिलाफ 166 runs for the loss of 4 wickets इसके लावा जो lowest total है वो शिलंका woman का है south africa woman के खिलाफ 90 runs for the loss of 8 wickets highest total जो chase हुआ है वो south africa woman ने किया ह शिलंका woman के खिलाफ 94 runs for the loss of 3 wickets इसके लावा जो lowest total defend हुआ है वो south africa woman ने किया है west indies woman के खिलाफ 119 run 3 wicket की नुकसान पर वहीं अगर हम scoring pattern की बात कर ले तो 150 से नीचे का score first innings में 4 बार बना है इसके लावा 150 से 179 की बीच में teams ने 3 बार score किया है वहीं पर 170 से 189 के बीच में एक बार भी score बेखने को नहीं मिला है और 190 के उपर का score first innings में एक बार भी नहीं बना है तो यह जो overall women's T20 international matches के scoring pattern है वो भी आपको clearly बता रहे हैं कि यह high scoring venue नहीं है यहाँ पर overall बल्ले बाजी करना बहुत ज़्यादा आसान साबित नहीं होता है तो ऐसे में एक बार फिर से आप first innings का जो score है वो 140 के आसपास का expect कर सकते हो और अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि इस match में newlands Cape Town की pitch पर कौन से गेंदबास ज्यादा effective साबित हो सकते हैं spinners या fast ballers तो जो last 3 women's T20 international matches इस मैदान पर खेले गए हैं अगर हम उनके records की बात कर लें तो total 19 wickets fast ballers दिलिए हैं जबकि 13 wickets spinners को मिले हैं राइट आम fast ballers ने 19 wicket लिए हैं जबकि लेफट आम fast ballers को कोई wicket नहीं मिला है राइट आम off spinners ने भी कोई wicket नहीं लिए हैं इसके लावा राइट आम leg spinners को 4 wicket मिले हैं जबकि लेफट आम spinners ने 9 wickets लिए हैं तो ये जो last 3 women's T20 international matches के stats हैं वो आप fast ballers की बात कर लें तो जो शुरुवाती overs होते हैं यानि कि power play overs वहाँ पे तेज gain buzz को थोड़ी swing मिलती है जिस वज़े से वो आपको power play overs में wickets रटकाते हुए नजर आ सकते हैं इसके लावा दोस्तों जैसे जैसे match आगे बढ़ता जाएगा तो जो medium fast ballers हैं यानि कि जो अपन हद तक slow हो जाएगी और spinners को यहाँ पर grip और turn भी मिलेगी तो दूसरी पारी में जो spinners है वो आपको घातक सावित होते हुए नजर आ सकते हैं ऐसे में दोस्तों मेरा आपको overall suggestion गही रहेगा कि अगर आप fantasy 11 बना रहे हैं तो आपको अपनी playing 11 में fast ballers और spinners दोनों को include करना च जहाँ पर आप 3 spinners और 2 fast ballers को अपनी fantasy 11 में रख सकते हो तीन spinners में दोस्तों आप एक right arm off spinner एक right arm leg spinner और एक left arm spinner के साथ जा सकते हो और इसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस महा मुकाबले के लिए दोनों टीमों की accurate predicted playing 11 के बारे में तो अगर हम सबसे पहले Indian women's team की playing 11 क के बारे में बात कर लें तो Indian women's team को इस match से पहले बड़ा जटका लगा है जहाँ पर उनकी star opener स्मरती मंधना इस match से बाहर हो चुकी है क्योंकि practice match के तुरान fielding करते वक्त उनकी left middle finger में चोट लग गई थी जिस वज़े से वो अभी तक पूरी तरीके से fit नहीं हो पाई है और इस match में आपको खेलते वे नज़र नहीं आएंगी तो आपको जो Indian women's team की playing 11 है वो इस प्रकार की नज़र आ सकती है ओपनिंग करते वे नज़र आएंगी जमाइमा रोट्रिगेस के साथ शिफाली वर्मा, नमबर तीन पर आ सकती है हर्लीन दियूल, नमबर चार पर कैप्ट प्रेडिक्टेट प्लेइंग 11 के बारे में तो पाकिस्तान women's team को भी T20 World Cup 2023 से पहले काफी बड़ा जटका लगा है जहाँ पर इनकी main player डाइना बेक इस पूरे World Cup से injury की वज़े से बाहर हो चुकी है तो जो आपको पाकिस्तान women's team की playing 11 है वो इस प्रकार की नज़र आएगी उपनिंग करतों पे नज़र आ सकती हैं सिद्रा अमीन के साथ जाविरिया खान, नमबर तीन पर आ सकती हैं कैप्टेन बिस्मा मारूफ, नमबर चार पर विगेट कीपर मुनीबा अली, नमबर पांच पर निडाडार, नमबर छे पर आईशा नसीम, नमबर साथ पर सदाफ शमस, नमबर आट पर आलियरियास, नमबर नो पर सिद्रा नवास, नमबर दस पर फातिमा सना और नमबर ग्यारा पर नाशरा संधू आ सकती हैं अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं, इस महा मुकाबले की मैच प्रेडिक्शन के बारे में, तो अगर हम सबसे पहले ओवरॉल हेट टो हेट रिकॉर्ड की बात कर लें, तो इंडिया वुमन और पाकिस्तान वुमन का T20 इंटरनेशनल में आमना सामना टोटल 13 मैचेस में इसके लावा अगर हम बात कर लें, लास्ट 5 T20 इंटरनेशनल मैचेस की जो की इन दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं, तो वहाँ पर भी इंडियान वुमन्स टीम ने डॉमिनेट किया है, इंडियान वुमन्स टीम ने चार मैचेस जीते हैं, जबकि पाकिस्तान वुमन क सिर्फ एक मैचे सीजीते हैं, अब हम बात कर लेते हैं T20 वर्ल्ड कप की हिस्ट्री की, तो T20 वर्ल्ड कप में इन दोनों टीमों का आमना सामना टोटल शे मैचेस में हुआ है, जहाँ पर इंडियान वुमन्स टीम ने चार मैचेस जीते हैं, जबकि पाकिस्तान वुमन की तो T20 World Cup में भी Indian Women's Team का पलड़ा भारी रहा है, इसके बाद हम बात कर लेते हैं दोनों टीमों की recent form के बारे में, तो Indian Women's Team ने जो last 5 T20 international matches खेले हैं, उसमें से 3 matches जीते हैं, जबकि 2 matches में हार का सामना करना पड़ा था, दूसरी तरफ Pakistan Women's Team ने जो last 5 T20 international matches खेले हैं, उसमें से सिर भी Indian Women's Team काफी ज़्यदा बहतर form में नजर आ रही है, और इसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं, इस match के लिए दोनों टीमों की तरफ से की players की जो की इस मुकाबले में अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं, और आप इन्हें अपनी fantasy 11 का हिस्सा भी बना सकते हो, तो अगर ह आप स्मृती मांधना की जगह पर शिफाली वर्मा को fantasy 11 में रख सकते हो, पाकिस्तान वुमिन की टीम की तरफ से आप निडा डार के साथ जा सकते हो, जो की बहतरीन all-rounder हैं, पिछले 10 matches में 273 runs बनाए हैं, 39 के average और 114 के strike rate के साथ, जबकि ये अपनी off-spin gain बाजी से भी बालर्स की तो अगर हम सबसे पहले इंडियन वुमेंस टीम के बालर्स की बात कर लें, तो यहां से आप right arm off-spinner दीप्ती शर्मा को fantasy 11 में ज़रूर रखना, इन्होंने पिछले 10 matches में 15 wickets लिएं, 7.63 की economy और 13 के strike rate के साथ, जबकि ये lower down the order काफी ज़्यादा useful contribution भी बल्ले के स कर सकती हैं, इसके अलावा आप देविका वैदी के साथ जा सकते हो, जो की right arm lex spinner है, पिछले 10 matches में 6 wickets लिएं, 8.77 की economy और 22 के strike rate के साथ, वही पर आप इंडियन वुमेंस टीम की तरफ से right arm fast baller रेनुका ठाकूर के साथ भी जा सकते हो, पागिस्तान वुमेंस की टीम की तर 12 wickets लिए, 5.92 की economy और 14 के strike rate के साथ, ये भी काफी ज़्यदा बहतरीं left arm spinner है, पर अन्त में दोस्तों अब बात कर लेते हैं, इस महा मुकाबले के लिए मेरी अपनी win prediction के बारे में, तो अगर आप overall head to head record की बात करोगे, या फिर जो recent matches इन दोनों टीमों के बीच खेले गए है हर लिहास से Indian women's team का पलड़ा काफी ज़्यदा भारी नजर आ रहा है, इसके इलावा अगर आप playing 11 का comparison दी करोगे, तो वहाँ पर भी Indian team के पास जो batting मौझूद है, वो Pakistan women की batting के comparison में काफी ज़्यदा experienced और strong नजर आ रही है, लेकिन आखरी बार Women's Asia Cup 2022 में जब इन दोनों टी की और फिर से वो Indian women's team को चौका सकते हैं, लेकिन जिस प्रकार से भी Indian women's team की form चल रही है और हालिया प्रदर्शन जैसा रहा है, उस लिहास से मुझे लगता है कि Indian women's team इस मुकाबले में as a favorites start करेगी, और ऐसे में दोस्तों मुझे लगता है कि इस मुकाबले में Indian women's team का पलड थोड़ा सा भारी है और इसलिए इस मुकाबले की जो मेरी win prediction है, वो Indian women's team के साथ ही जाने वाली है, so friends ये तो बात हो गई, मेरी अपनी win prediction की आपको क्या लगता है, किस team की playing 11 ज्यादा मजबूर नज़र आ रही है, और आपके हिसाब से कौन सी team ये महा मुकाबला जीतेगी, इंडिया women या फिर पाकिस्तान women, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, इसके लावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, तो उसे like करें, अपने दोस्तों के साथ share करें, और आप हमारे चैनल को जरू सबस्क्राइब करें, वहीं पर cricket matches की fantasy playing 11, इसके stay safe and good bye